Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा और Sahayak shikshak bharti की हर खबर आप तक पहुंच रही है और ये खबर भी पहले ही पहुंच चुकी है कि जो कट ऑफ है वो जारी हो चुका है और सामान्य वर्ग के लिए पैंसठ प्रतिशत और रिजर्व कैटेगरी के लिए यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी के लिए साठ प्रतिशत मार्क्स लाना ज़रूरी है, तभी आगे जाकर वह मेरिट जो बनेगी उसमें शामिल हो पाएंगे। अगर ज़्यादा अभ्यर्थी सफल हुए तो ही मेरिट बनेगी। अगर उनहत्तर हज़ार अभ्यर्थी ही सफल होते हैं तो मेरिट बनने का कोई मतलब नहीं है, उन्हीं को नियुक्ति।
तो फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं unacademy लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाके डाउनलोड कीजिए unacademy लर्निंग ऐप और सर्च कीजिए Pratiksha Acharya. तो वहाँ पा सकते हैं आप सभी अपडेट्स मेरे कोर्सेज़ के बारे में, देख सकते हैं मेरे सारे लेसन्स और स्लाइड्स डाउनलोड करके देख सकते हैं उनको ऑफलाइन। तो अभी कीजिए डाउनलोड unacademy लर्निंग।
दे दी जाएगी। और अगर उनहत्तर हज़ार से अधिक संख्या में अभ्यर्थी सफल होते हैं इस कट ऑफ को जारी होने के बाद, क्योंकि कट ऑफ बहुत हाई है, उम्मीद नहीं की थी बहुत सारे अभ्यर्थियों ने, तो इसका जो सीधा-सीधा फ़ायदा मिला है वो बीएड अभ्यर्थियों को मिला है और शिक्षा मित्रों को इसका काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है इस कट ऑफ के जारी होने के बाद। तो अभ्यर्थी सफल होंगे तभी मेरिट बनेगी। और ये बता दें कि जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो भर्ती हुई थी लास्ट ईयर, उसमें कट ऑफ जो जारी हुआ था वो सिर्फ चालीस और पैंतालीस प्रतिशत ही कट ऑफ था। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में अभ्यर्थी कम आने के कारण शासन ने भर्ती प्रक्रिया शुरू होने के बाद कट ऑफ कम कर सामान्य वर्ग के लिए तैंतीस और आरक्षित वर्ग के लिए तीस भी कर दिया था। लेकिन अभ्यर्थियों ने इसे इलाहाबाद उच्च न्यायालय में चुनौती दी और उच्च न्यायालय ने भर्ती प्रक्रिया शुरू होने के बाद कट ऑफ कम होने की को अनुचित माना था और उच्च न्यायालय के आदेश पर सामान्य वर्ग के लिए पैंतालीस और आरक्षित वर्ग के लिए चालीस प्रतिशत ही कट ऑफ रहा, जिसके चलते एक लाख सात हज़ार जो अभ्यर्थी पास हुए थे उसमें से सिर्फ इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थी ही चयनित हुए जो इस कट ऑफ को पार कर रहे थे। और इस बार कट ऑफ बीस प्रतिशत और बढ़ा दिया गया है, यानी कि सामान्य वर्ग के लिए पैंसठ प्रतिशत कर दिया गया है और आरक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत। तो इस कट ऑफ के जारी होते ही शिक्षा मित्रों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है और इस समय वह विरोध में उतर चुके हैं। सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में तय कट ऑफ का शिक्षा मित्रों ने विरोध किया है। उत्तर प्रदेश दूरस्थ बीटीसी शिक्षक संघ के अध्यक्ष अनिल यादव ने कहा है कि सामान्य के लिए पैंसठ और आरक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत कट ऑफ तय करने से शिक्षा मित्र भर्ती से वंचित हो जाएंगे।
उन्होंने कहा कि शिक्षा मित्र इसके खिलाफ इलाहाबाद उच्च न्यायालय में याचिका दायर करेंगे। संयुक्त सक्रिय शिक्षक शिक्षा मित्र समिति के संयोजक दुष्यंत चौहान ने कहा कि कट ऑफ ऊंची रख शिक्षा मित्रों के साथ कुठाराघात किया गया है। उन्होंने कहा है कि शिक्षा मित्र लोकसभा चुनाव में भाजपा को सबक सिखाएंगे। तो ये कहना है शिक्षा मित्रों के द्वारा कि उनके साथ ये धोखा किया गया है। अगर पहले से ही कट ऑफ जारी हो जाता तो वो शायद उस नंबर तक मेहनत करते और कट ऑफ जारी अब करने के बाद उनके साथ धोखा किया गया है पीएनपी के द्वारा, ये कहना है शिक्षा मित्रों का। तो ये थी न्यूज़ कट ऑफ से संबंधित जो कि आपको पहले ही बता दी गई थी। और परिणाम यानी कि रिज़ल्ट जो है वो 22 तक आ जाएगा। 22 को आप अपना रिज़ल्ट देख पाएंगे। और जो लोग उनहत्तर हज़ार की shikshak bharti में मेरिट के आधार पर नियुक्त किए जाएंगे और उन लोगों को 15 फरवरी तक नियुक्तियां दे दी जाएंगी। 15 फरवरी तक नियुक्ति पत्र उनको मिल जाएंगे। तो जिन लोगों के मार्क्स अधिक हैं, मेरिट कट ऑफ से ज़्यादा हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर है क्योंकि कंपटीशन कम हो चुका है। जो लोग डर रहे थे कि मेरिट के आधार पर इतने मार्क्स लाने के बाद भी मेरिट के आधार पर कहीं वह इस नियुक्ति से बाहर ना हो जाएं, तो कट ऑफ जारी होने के बाद उनको थोड़ी तसल्ली हुई है। तो ये थी न्यूज़ उनहत्तर हज़ार shikshak bharti से संबंधित। लेकिन एक और न्यूज़ आ रही है कि जो सहायक अध्यापक भर्ती की जो परीक्षा है, क्या वह दोबारा से होगी, क्या यह जो पेपर है वो रद्द हो जाएगा? अभी इस पर पीएनपी चुप्पी साधे हुए है। पीएनपी नहीं मान रहा है कि जो पेपर है वो रद्द आउट हुआ है, लेकिन कहीं-कहीं उसने मान भी लिया है कि महिला के पास मिली पर्ची पर 150 सवालों के लिखे थे उत्तर। तो बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया है एसटीएफ के द्वारा और एक महिला के पास पहले से ही उत्तर लिखी पर्ची भी मिली थी जिसमें 150 सवालों के आंसर लिखे हुए थे। जब आंसर लिखे हुए थे तो इसका मतलब है कि पेपर के बारे में जानकारी पहले ही हो गई थी। कुछ उत्तर पेपर से मिल रहे हैं, ऐसे में पेपर लीक होने की आशंका भी जताई जा रही है। पुलिस का कहना है कि उत्तर पुस्तिका मिलने के बाद ही इसका पता चल पाएगा। वहीं पूछताछ के बाद महिला को जेल भेज दिया गया है। प्रयागराज जनपद के हड़िया निवासी अनीता यादव रविवार को नगर के नटवा स्थित सैमफोर्ड स्कूल में अपने भाई और देवर के साथ परीक्षा देने आई थीं। चेकिंग के दौरान अनीता के पास में से चिट मिली। टीम ने प्रश्न पत्र से मिलान कराया तो अधिकांश उत्तर मिल रहे थे। इसके बाद चिट को जब्त करते हुए टीम ने शिक्षिका को पुलिस के हवाले कर दिया था। पुलिस ने स्कूल के प्रधानाचार्य डॉक्टर राकेश दुबे की तहरीर पर शिक्षिका अनीता यादव के खिलाफ केस दर्ज किया और उसके भाई और देवर के खिलाफ भी मामला पंजीकृत किया गया।
पेपर लीक होने की आशंका पर गिरफ्तार महिला से पुलिस और क्राइम ब्रांच ने पूछताछ की और एसपी विपिन मिश्रा ने बताया कि शिक्षिका के विरुद्ध सोमवार को केस दर्ज करके उसे जेल भेज दिया गया। शेष दो आरोपियों की तलाश की जा रही है तो कहीं ना कहीं पेपर आउट होने की आशंका भी जताई जा रही है। इसके चलते जो सहायक अध्यापक भर्ती की परीक्षा है उसको निरस्त करने का प्रदर्शन भी चालू हो चुका है। प्राथमिक विद्यालयों के लिए उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा का पर्चा शुरू होने से पहले सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद सोमवार को बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने सचिव परीक्षा नियामक कार्यालय एवं जिलाधिकारी कार्यालय पर प्रदर्शन कर परीक्षा निरस्त कराने की मांग की और परीक्षार्थियों ने आरोप लगाया कि पहले अड़सठ पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में गड़बड़ी और अब उनहत्तर हजार भर्ती परीक्षा तो परीक्षा का पर्चा आउट होने के बाद इस सरकार से उनका भरोसा खत्म हो गया है, ये कहना है सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए अभ्यर्थियों को का, जिनको पता लगा है कि जो पर्चा है वो पहले से ही आउट हो चुका है, सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा था, लेकिन पीएनपी अभी इस बात को स्वीकार नहीं कर रहा है। अभी संशय बना हुआ है, जब तक जांच पूरी नहीं होती है, क्लियर कोई बात साफ निकल कर नहीं आती है, तब तक कोई भी फैसला नहीं लिया जा सकता और चांसेस कम भी लग रहे हैं कि दोबारा से परीक्षा करवाई जाएगी और इस पेपर को रद्द किया जाएगा। तो अगर कोई भी ऐसी न्यूज़ आती है वो आप तक पहुंचती रहेगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ उनहत्तर हज़ार shikshak bharti से संबंधित। तो अभी के लिए इतना ही। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए bye bye, take care and thanks for watching.